दोस्तों 2023 एंड हो चुका है और 2024 आ चुका है और बहुत सारे लोग जो है ये देख रहे हैं कौन से स्मार्ट टीवी आने वाले हैं। तो LG ने अनाउंसमेंट की है, LG के QNED TV जो है 2024 मॉडल आपको मिलने वाले हैं और उनकी कुछ डिटेल निकल कर आई है। ये पूरी डिटेल नहीं है बट बहुत सारी डिटेल है जिससे आपको पता लग जाए QNED TV कैसे होंगे। पे LG के QNED TV की बात करें, Quantum Dot नैनो सेल जो है टेक्नोलॉजी यहाँ पर देखने को मिलती है, जो काफ़ी अच्छे कलर और वाइब्रेंट जो QLED TV है उस तरीके से Quantum Dot यहाँ पर है। तो ये LG की। दोस्तों इसमें दो वर्जन लॉन्च कर रहे हैं, एक QNED और एक QNED mini LED TV। और यहाँ पे साइज छोटे से लेकर 55 से लेकर 98 इंच तक आपको देखने को मिलेगा। तो ये है। और जो पहले से ओनली 29 मिलीमीटर जो है यहाँ पे जो इसका साइज़ है वो आपको कम देखने को मिलेगा। बहुत ही स्लिमेस्ट टीवी आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर ये डिटेल है। और मिनी एलईडी टीवी के साथ आपको यहाँ पर 8K वर्जन भी मिलेगा और 4K वर्जन भी मिलेगा। कौन से होने वाले हैं यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले इन टीवी की बात करें तो इसमें α8 AI processor आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसमें कि मोर परफॉर्मेंस होगी पुराने वाले से। इसमें 1.3 फोल्ड जो है AI performance होगी पहले वाले से ज़्यादा, और 2.3 फोल्ड जो है यहाँ पे ज़्यादा ग्राफिक्स परफॉर्मेंस होगी, और 1.6 टाइम्स ये फास्टर होगा पुराने वाले से। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रोसेसर आपको मिलने वाला है पुराने वाले से। और AI processor, AI technology काफ़ी है तो इसमें भी आपको वो देखने को मिलेगा, जो कि एक अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे आपको HDR10 जैसे फीचर वो मिलते हैं, इसमें डायनेमिक टोन मैपिंग जैसे ऑप्शन और, और भी AI जो पिक्चर है उसको एनहेंस करने के फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। दुनिया में टेक्नोलॉजी हो रही है चेंज, AI का डर या उसकी बहुत बड़ी रेंज, लाइफ हो रही है बहुत बिजी और गैजेट्स बना रहे हैं इनको इजी, सिमट रही है दुनिया शॉर्ट्स में बट ज्ञान है लॉन्ग में। तो आइए करें नई शुरुआत Seven Sense Tech न्यूज के साथ। टेक न्यूज स्टार्ट हो रही है बहुत ही जल्द एक नए रिवाज में, तो जल्दी से करिए चैनल को सब्सक्राइब वरना मिस कर दोगे टेक की दुनिया की नई वाइब। साउंड इसमें अगर बात करते हैं तो यहाँ पर 9.1.2 चैनल्स जो है AI प्रो साउंड मिलने वाली है, जो वर्चुअल साउंड है वो पहले से ज़्यादा होने वाली है। और दोस्तों यहाँ पे वाव ऑर्केस्ट्रा एक टेक्नोलॉजी है जो LG की तरफ से लास्ट ईयर लॉन्च हुई थी, तो वो आपको मिलेगी। और साथ ही साथ LG के जो साउंड बार हैं उसको मिल के जो है क्यू सिम्फनी जैसे सैमसंग की टेक्नोलॉजी थी वो आपको मिलने वाली है, जिससे कि आप टीवी के स्पीकर और उसके स्पीकर मिला के चला सकते हैं, जिससे कि 360 वर्चुअल सराउंड काफ़ी अच्छे तरीके से आपको मिल पाए। और ये बहुत ही कमाल का है, तो इन टीवी में आपको ये देखने को मिलने वाला है। दोस्तों यहाँ पे QNED 90T, QNED 85T और QNED 80T जैसे ऑप्शन आपको मिलने वाले हैं और ये अलग-अलग हो गए, मिनी टीवी, LED TV, ये सब ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस बार इसमें आपको जो webOS है वो 24 वर्जन मिलेगा। आ, ज़्यादा रिफ्रेशिंग मिलेगा आपको। यहाँ पर होम पर इस बार जो है बैनर्स मिलेंगे अलग-अलग कंटेंट के। यहाँ पर आपका डायनेमिक क्यू कार्ड होंगे जो कि आपको एक जगह से दूसरी जगह बहुत फास्ट तरीके से ले जाएंगे, जो कि बहुत ही कमाल का। और अलग-अलग आपकी आईओटी डिवाइसेस हैं ऑफिस का, होम का, तो उनके अकॉर्डिंग कार्ड्स बने होंगे जो कि आपको बहुत ही कमाल तरीके से ईजिली मिल जाएंगे। तो कुछ सारे नए फीचर आपको webOS 24 में मिलेंगे। और इसमें यह भी है कि webOS 24 जो है LG ने बोला है कि अब जो है फोर टाइम फोर इयर्स का आपको सॉफ्टवेयर अपग्रेड मिलेगा गारंटीड। तो ये एक अच्छी चीज़ है। और जो लास्ट ईयर वाले टीवी हैं, कुछ जो नए हैं प्रीमियम है, उनमें भी आपको फोर ईयर का जो है webOS update मिलने वाला है। तो आपको इसमें कुछ नए फीचर मिलेंगे, कुछ एड ऑन फीचर जैसे कि क्रोमकास्ट बिल्ट इन इसमें इस बार दे गया। जो एंड्रॉयड वाले फ़ोन है वो है एप्पल एयरप्ले 2 जैसे ऑप्शन आपको पहले से मिलते थे। तो कुछ कमाल के फीचर आपको इस बार webOS 2 में मिलेंगे। दोस्तों कनेक्टिविटी तो इसमें HDMI 2.1 आपको मिलने वाली है। प्राइस की बात करें तो अभी ये रिवील नहीं किए गए हैं, कब अवेलेबल होंगे ये भी अभी तक रिवील नहीं है, बट हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि जैसे ये लॉन्च होंगे इंडिया में प्राइस आएगा तो पूरी डिटेल के साथ मैं वापस आने वाला हूँ आपके साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो से रिलेटेड क्वेरी है कमेंट में लिखिए और आप मुझे बताइए इन टीवी के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, Vande Mataram.